असलम लेकुम डेर स्टूडेंट्स आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चेप्टर 3 बाय डिवस्टी का लेक्चर 10 विच इस बाइनॉमियल नॉमनक्लेचर आज के हमारे टापिक का नाम है बाइनॉमियल नॉमनक्लेचर ठीक है सबसे पहले आजाते हैं इंट्रोडक्शन की तरफ कारलस लीनियस इंट्रोड्यूस ने बाइनॉमियल नॉमनक्लेचर का सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस किया ठीक है अब ये बाइनॉमियल नॉमनक्लेचर होता क्या है इसके अफ़ नेमिंग इन विश टू टर्म्स और वर्ड्स और यूज़ तो डिनोट एक इसा नाम देने का एक ऐसा सिस्टम जिसके अंदर दो टर्म्स दी जाती हैं किसी भी स्पिशी को डिनोट करने के लिए मतलब उसकी पहचान के लिए एक ऐसा नाम दिया जाता है जो ना लिएंग आरगनिजम को दो वर्ड्स पर मुश्तमिल नाम असाइन किया जाता है ठीक है इस चप्टर के स्टार्ट में ही मैंने आपको बताया था जब क्लासिफिकेशन पढ़ाई थी तो मैंने आपको का था कि क्लासिफिकेशन सिरफ यह नहीं है कि आपने लिएंग आरगन आरगनिजम को नम्स आसाइन करते हैं ठीक है अब यह नहींड किये जाते हैं उसकी एक वजह है कि किसी भी लिएंग आरगनिसम के जो कामन नेम उते हैं वह कुसають ते सेमंपल मैंगो है अग्लेश में इसको मैंगो कहते है उर्दू में हम आम कहते है पच्तो जबान में वर्ड बहुत मतलब वेरियस लेंगविज में यूज किया जाता होगा तो जब इंटरनेशनल सेमिनार होती हैं और सारे साइंटिस एक साथ बैठते हैं तो तब एक दूसरे को अंडरस्टैंड करवाने में थोड़ा टाइम लग जाता था साइंटिस को मतलब हम किस चीज़ के भी बोला जाएगा तो कोई भी साइंटिस्ट है बियॉलिजिस्ट है या साइंस से रिलेटेड कोई भी परसन है तो वो उस चीज़ को पहचान लेगा कि यह इसके बारे में बात कर रहे हैं तो इस वज़गा से यह बाइनामिल नामन क्लेचर जो है वो इंटर्डूस करवा हम एनिमल्स को दे रहे हैं तो उनके लिए जोलोजिकल नेम्स की टर्म यूज की जाती है और नेम्स ऑफ प्लांट्स अरकाल बोटैनिकल नेम और प्लांट्स को जो साइंटिफिक नेम दिये जाती है उनको बोटैनिकल नेम कहा जाता है for example यहां पर नाम दिया गया होमो होमो सैपियन्स इस इसी सिस्टम के तहर तकरीबन चार हजार मुख्लिफ नसलों को कहते हैं मुख्लिफ नसल के मुख्लिफ एनिमल और प्लांट की नसलों को उसने क्या किया था लिस्टेट किया था तर्तीब दे के उनको नाम असाइन किये थे और उसके सासत उनकी वजाहत भी दी थी कि ये नाम उसने किस बेस पर दिया है तो अब आजाते हैं हम रूल्स आप बाइनमिल नामन क्लेचर अब कोई तो असूल भी होंगे ना जिसके तहत ये नाम दिये जाती होंगे तो उन में से कुछ रूल्स जो है हमने यहां पर डिसकस की है ठीक है तो उन में सबसे पहला है दा फर्स्ट वर्ड इस दी नेम आफ जीनस जो सबसे पहला वर्ड होता है साइंटिफिक नेम का वो वर्ड होता है उसका जीनस नेम ठीक है जीनस के बारे में मैंने आपको जो है ना हायरकी आफ टेक्सॉनमी में बताया था वाल्ड सेकिंड वर्ड इस दी नेम आफ स्पिशी और जो सेकिंड वर्ड होता है वो example homo homo sapien पीछे मैंने जिकर किया homo जो है homo human being की genus है genus का नाम है और sapien जो है वो specie है तो homo और sapien ने मिलकर क्या बना दिया scientific name बना दिया second इसका है the generic name begins with a capital letter and specie या specific name with small letter हमेशा जब भी generic name मतलब जीनस का जो नाम लिखा जाएगा वो हमेशा capital letter से start होगा जैसे कि homo में मैंने लिखा भी है और जो specie का नाम है वो हमेशा small letter से start होगा ठीक है third one is when a scientific name is typed it is italicized means कि जब scientific name को computer में अगर हम type करके लिखती है तो उसको type करने का तरीका है कि उसको italicized किया जाएगा Microsoft Word में जब हम लोग writing करते हैं तो वहाँ पर जो है ना italic का एक option होता है कि अगर हम उसको click करें तो हम जितने भी अगर आप computer में नाम को लिख रहे हो और अगर आप इसको hand written लिख रहे हो तो फिर हम इनको separately क्या करते हैं अलग-अलग दोनों को underline करते हैं और यह ऐसे रूल्स है कि अगर आप किसी scientific name को लिख रहे हो अगर इन रूल्स को follow नहीं कर रहे हो तो आपका साइंटिफिक नेम है वो कभी भी सही नहीं समझा जाएगा वह हमेशा घलत ही ठेराया जाएगा तो जैसे कि आप लोग अगर पेपर में टेस्ट में या अपनी पापी पर हैंड डिटन में था हम तो टाइप नहीं करते हैं तो हैंड डिटन लिखो गए तो आपने हर हाल में जो है इन दोनों नाम को अलग अलग अंडर लाइन जरूर करना होगा ठीक है यहां पर आपकी बुक पेज नमबर 51 पर यह एक टेबल दिया हुआ है biological names of some animals यह zoological name ठीक है यहां पर कुछ animals की जो है ना वो zoological name दिये गई है local भी और English भी और उसके बाद zoological name है local name है मक्खी, English name है housefly and zoological name है muska domestica local name है zarafa, English name है giraffe and it is girofa camello pardolis next local name है खारपुष्ट, parcupine and hystrix licuora local name is billy, English name cat and zoological name phallus domesticus titli, butterfly, paris rappe, kechwa, earthworm, ferritima, postthuma उसके बाद page नमबर 52 पर एक और table given है जिसके अंदर उन्होंने botanical name दिये हुए है कुछ plants के जैसे के local name है nilofar, English name है blue water lily and botanical name is nemphalotus